हेलो फ्रेंड आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी फ्यूजन में और आज बात करेंगे डाफ्ट मैंन के बारे में लेकिन स्टाट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे नो वट इस अधार्व मैं तो सिंपली एक बार डेफिनिशन देख लेते हैं अधार्व मैं ओलस नोन आज दॉन अज़र्व पर्सन स्कील्द इन इंजिनीरिंग द्रोइग्स जी हाँ दोस्तों डास्में वह बिक्ती होता है जो इनजिनीरिंग ड्रोइं जीडिनीरिंग ग civil mechanical electrical related drawings बनाता है और different engineering field के according draftsmen भी different हो सकते हैं फिर्स्ट civil draftsmen जो buildings, roads, dams, bridges, etc की drawings प्रिपेर करते हैं फिर mechanical draftsmen जो machine and machine parts और इससे related drawings प्रिपेर करते हैं electrical draftsmen जो electrical related wiring and layout diagrams प्रिपेर करते हैं electronic draftsmen जो electronic devices के wiring diagram, circuit diagram, etc के drawings प्रिपेर करते हैं piping draftsmen, pipelines की drawing और architectural draftsmen, houses and buildings की drawings प्रिपेर करते हैं नो यह drawings बनती कैसे past में यह drawings बनाई जाते हैं by hand with the help of drawing instruments जैसे drawing board, pencil, compass, protector, etc जिसमें काफी time जाता था और कुछ percent inaccuracies के chance भी रहते थे बट 1980s से 90s में काफी अच्छी development हुई जब care systems को introduce किया गया, care means computer added design, जिसे हम designing and drafting का काम काफी fast speed and accuracy के साफ करने में capable हो पाई, इन pictures में हम देख सकते हैं किस परकार traditional drafting की जाती थी, यह technique industries में तो obsolete हो चुग है बट अब भी basic drafting सीखने के लिए इसी technique का use किया जाता है, present में काफी सारे CAD software market में available हैं जिसे AutoCAD, SolidWorks, ProE, Revit, Catia, Tecla और इनके लाब भी बहुत सारे software market में available हैं जिससे हम 2D and 3D drawings easily बना सकते हैं तो friends वीडियो का यह end करते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को like कर दे और इसे share कर दे अपने दोस्तों के साथ और हमारे चैनल को अभी तक आपने subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को subscribe कर दे thanks for watching and take care